दोस्तों, इस वीडियो हम बात करेंगे Neo gas के gas coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में, अपडेटेड लेवल्स और आने वाले दिनों में आपके लिए टारगेट्स क्या रहेंगे। करंटली कॉइन 6.35 यूएसडी पर ट्रेड कर रहा है। एक अच्छा ब्रेकआउट, एक अच्छा पंप इसके प्राइस में यहाँ पर वापस से देखने को मिला और पिछले तीन चार दिनों से लगातार ये कॉइन मूव कर रहा है। तीन चार दिन में इस कॉइन ने हंड्रेड परसेंट ज़्यादा का मूव लिया और कल से अभी तक फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा का मूवमेंट देखने को मिला है। प्रीवियस ट्वेंटी एट ऑफ अक्टूबर वाले वीडियो में हमने जो टारगेट बताए थे एज इट इज़ इस कॉइन ने हिट किए हैं और अभी भी उस लेवल के अराउंड ट्रेड कर रहा है। अभी इस कॉइन के टारगेट क्या रहेंगे, प्राइस कहाँ तक जा सकती है, क्या सिनारियो बन रहा है, आपने होल्ड किया है तो किस लेवल पर एग्जिट होना है, बाय करना चाहते हैं तो किस लेवल पर बाय कर सकते हैं, ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जा सके। चैट एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रिजॉल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर की जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। और जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। 6.31 यूएसडी पर अभी कॉइन ट्रेड कर रहा है। ये 15 मिनट का चार्ट ओपन है। नाइट के टाइम में इस कॉइन ने वापस मूव लिया, जहां पर 4.65 यूएसडी वाले लेवल से 6.95 वाला लेवल हिट किया। ऑलमोस्ट 50% का क्विक पंप वापस से देखने को मिला। डेली का चार्ट ओपन करें तो पिछले 8-10 दिनों से ये कॉइन लगातार मूव कर रहा है, जहां पर ऑलमोस्ट 2.45 वाले लेवल से इस कॉइन ने मूवमेंट स्टार्ट किया। फ्यूचर्स से रिलेटेड लिस्टिंग से की न्यूज़ निकल के आई, यानी कि बिनांस फ्यूचर पर इसके लिस्टिंग होनी थी, ये न्यूज़ निकल के आई तो इस न्यूज़ की वजह से हमने इम्पैक्ट देखा, प्राइस 3.5, 3.8 तक चली गई थी। फिर वहाँ से जैसे ही लिस्टिंग हुई करेक्शन देखने को मिला और प्राइस जो वो ऑलमोस्ट 2.7 से लेके 3 यूएसडी पर स्टेबल थी। उसके बाद 28, 27 ऑफ अक्टूबर से वापस इस कॉइन ने मूव स्टार्ट किया और अच्छे खासे लेवल को ट्राई किया। 20 और 8 ऑफ अक्टूबर को ये कॉइन 5 यूएसडी का राउंड ट्रेड कर रहा था, यानी कि यहाँ पर ट्रेड कर रहा था। हमने आपको वीडियो शेयर किया, अपडेटेड लेवल शेयर किया, उसमें बताया था कि इस कॉइन के लेवल्स क्या रहेंगे। हमने बताया था कि जो क्विक एग्जिट करना चाहते हैं, यानी कि आने वाले 2-4 दिन में या फिर जो वीक चल रहा है इस वीक में एग्जिट होना चाहते हैं, वो टू सिक्स पॉइंट टू और सेवन यूएसडी वाले टारगेट रखेंगे। यानी कि 28 ऑफ अक्टूबर, अक्टूबर को वीडियो शेयर किया था, वहाँ से बताया था कि जो अभी 4-5 दिन होल्ड कर सकते हैं क्योंकि इस कॉइन में मूवमेंट होगा और ये ईजीली सेवन यूएसडी तक तो जाएगा ही जाएगा और उस लेवल तक आप अपना प्रॉफिट परसेंटेज बढ़ा सकते हैं। जैसे आपकी जो बाइंग है वो थ्री यूएसडी की है या फोर यूएसडी तक की भी है, तो भी आपका 6.2 से लेकर सेवन यूएसडी तक एक अच्छा खासा 50-60% तक का प्रॉफिट हो जाएगा। तो ओवरऑल चांसेस थे इस कॉइन में। टेक्निकली मैंने आपको बताया था कि यहाँ से थोड़ी बहुत फ्लक्चुएशन हो सकती है, लेकिन ओवरऑल ये कॉइन इस लेवल पर मेंटेन रहेगा और यहाँ से हमें आ, आज मूवमेंट या कल तक मूवमेंट नहीं भी देखने को मिलता है तो आपको जल्दीबाजी नहीं करनी है। ओवरऑल सिनेरियो क्लियर है, इजीली 6.2 से लेकर 7 यूएसडी तक अभी दो चार दिनों में चला जाएगा। और अगर देखें तो 28 ऑफ अक्टूबर को वीडियो था, आज फर्स्ट ऑफ नवंबर है, नाइट के टाइम में इस कॉइन ने 6.2 को तो हिट किया ही। इसके बाद सेकंड जो लेवल है 7 यूएसडी ऑलमोस्ट 6.95 तक प्राइस चली गई थी, अभी 6.2 से ऊपर ट्रेड करा। वीडियो चैनल पर अपलोडेड है, हमारे बहुत सारे व्यूअर्स ने देखा भी है। आई होप आपने फर्स्ट लेवल पर प्रॉफिट जनरेट कर लिया होगा। सेकंड लेवल की बात करें यानी सेवन यूएसडी की, तो सेवन यूएसडी पर वापस अभी ये कॉइन चला जाएगा। ओवरऑल सिनेरियो क्लियर है, सेवन यूएसडी तक का जो हमने बताया था उसको हिट करेगा। बस ये है, आपको हमने पहले भी बताया है और हर बार बताते हैं। स्पॉट के अंदर देखिए दो तरह के ट्रेड होते हैं, एक Futures Trade होता है, एक स्पॉट का ट्रेड होता है। स्पॉट में आप नॉर्मल ट्रेड करते हैं मार्केट के बेसिस पर, और फ्यूचर्स में आप लेवरेज ट्रेडिंग करते हैं। तो स्पॉट में आपको थोड़ा वेट करना पड़ता है, कभी कभी चार दिन, छः दिन, दस दिन, एक महीने का भी वेट करना पड़ता है एक अच्छे ब्रेकआउट के लिए। लेकिन इस कॉइन में मूवमेंट हो रहा है, टेक्निकली सारी जो चीज़ें हैं वो शो कर रही है, ब्रेकआउट शो कर रहा है, बुलिश शो कर रहा है, तो हमने आपको बता दिया था। 6.2 वाले लेवल से ऊपर अभी है, सेवन यूएसडी तक चला जाएगा। पहले की जो लेवल मैंने आपको बताया था एज इट इज़ रहेंगे, यानी कि जो अभी जिन्होंने 28 से पहले की बाइंग है और जो अभी तक एग्जिट करना चाहते थे उनका फर्स्ट लेवल हिट हुआ है। सेकंड लेवल जो सेवन वाला है, अभी इस ये कॉइन ओवरऑल सिक्स यूएसडी से ऊपर स्टेबल है, मेंटेन है, यहाँ पर कोई सेलिंग प्रेशर नहीं है। तो वापस यहाँ से सिक्स पॉइंट नाइन फाइव वाला जो लेवल इसने ट्राई किया था उस तक ट्राई करेगा और उसको ब्रेक करके और 7.2, 7.3 तक प्राइस जाएगी। तो 7 पर आपको एग्जिट हो जाना है। जो फर्स्ट लेवल पर एग्जिट नहीं हुए हैं वो अभी वापस से 6.5 और 7 यूएसडी की सेल लिमिट लगा सकते हैं, यानी 6.5 पर 60% और 7 यूएसडी पर 40%। 7 यूएसडी के बाद थोड़ा बहुत करेक्शन हो सकता है, प्राइस में ड्रॉप होने के चांसेस है सेवन यूएसडी, 7.2, 7.3 वाले लेवल पर। तो हमें जो मैक्सिमम लेवल रहता है उससे पहले पहले एग्जिट होना पड़ता है। इसलिए मैं आपको बताता हूँ कि जो मैक्सिमम लेवल है या तो उससे पहले प्राइस में करेक्शन देखने को मिल जाता है या यहाँ से रिजेक्ट हो जाता है या उससे थोड़ा बहुत ऊपर से। जैसे अभी 6.95 से ये कॉइन रिजेक्ट हो गया, ऑलमोस्ट मैक्सिमम अभी के चांसेस जो थे दो चार दिन के वो सेवन यूएसडी के थे। तो यहाँ से ये कॉइन वापस ट्राई कर रहा, 6.667 को ट्राई किया, अभी वापस 6.67 को ट्राई किया, एक आध कैंडल में और ये ट्राई करेगा तो या तो 6.95 वाले लेवल से पहले ही रिजेक्ट हो जाएगा और या सेवन यूएसडी को क्रॉस करके सेवन पॉइंट टू से रिजेक्ट होगा। तो ये चांसेस रहते हैं, इसलिए हम आपको पार्ट में हमने एग्जिट बताई, स्ट्रेटजी बताई, ताकि आपको अगर करेक्शन होता है तो कुछ पार्ट का आपका जो प्रॉफिट है वो कम हो सकता है या कुछ पार्ट का प्रॉफिट बढ़ भी जाता है, जो मैक्सिमम चांसेस रहते हैं। सिक्स पॉइंट टू पर हम सेफ एग्जिट हो गए, अभी सिक्स पॉइंट फाइव तक वापस मूव कर लेगा तो सिक्स पॉइंट फाइव पर सिक्सटी परसेंट और सेवन यूएसडी पर बाकी फोर्टी परसेंट या सिक्स पॉइंट नाइन वाला लगा सकते हैं। इसके अलावा जो वेट कर सकते हैं, जिनका हमने आपको बताया था कि जो शॉर्ट टर्म का वेट कर सकते हैं, यानी टेंथ ऑफ नवंबर तक का, टेन ट्वेल्व नवंबर तक का, उनका एट यूएसडी का टारगेट हमने आपको बताया था मिड ऑफ नवंबर तक का। अभी जो वीक चल रहा है इस वीक और इसके बाद जो नेक्स्ट वीक रहेगा, ये दो वीक का वेट कर सकते हैं वो एट यूएसडी का, और जो नवंबर एंड से लेके दिसंबर तक का वेट कर सकते हैं उनके लिए टेन यूएसडी का टारगेट हमने प्रीवियस वीडियो में बताया था। अभी भी सेम रहेगा, जो वेट कर सकते हैं यानी दो वीक का, अभी जो वीक चल रहा है इस वीक का और इसके बाद नेक्स्ट वीक का यानी मिड ऑफ नवंबर तक का, वो एट यूएसडी पर अपना हंड्रेड परसेंट पार्ट सेल आउट करेंगे। और इसके बाद जो नवंबर एंड और दिसंबर तक का वेट कर सकते हैं, ये मैक्सिमम टाइम फ्रेम में आपको बताता हूँ, इससे पहले पहले भी हिट कर सकता है और इसके ये जो लेवल है, जो टाइम फ्रेम है, इस टाइम फ्रेम में तो हिट करेगा ही, मैक्सिमम टाइम फ्रेम में आपको बताता हूँ। तो इन लेवल पर आपको एग्जिट हो जाना, प्रॉपर सेल लिमिट लगा देनी है। वीकली के अंदर सपोर्ट एरिया की बात करें तो 3.8 से लेके 4 यूएसडी वाला एक अच्छा खासा जो रेजिस्टेंस एरिया था प्रीवियसली यूएसडी पेयर में इस कॉइन के लिए, उसको ब्रेक करके सपोर्ट बना लिया है। उसके बाद जो सेकंड लेवल है 5.5 से लेके 5.6 यूएसडी वाला लेवल वीकली के अंदर, उससे ऊपर अभी ट्रेड कर रहा है, तो वीकली क्लोजिंग वहाँ से ऊपर हो जाती है। तो ये जो हमारा एट यूएसडी और टेन यूएसडी वाला जो लेवल है ये ऑलमोस्ट क्लियर हो जाएगा। इसके अलावा जिन्होंने बाय नहीं किया है, एंट्री नहीं ली है, जल्दीबाजी में बढ़ते हुए कॉइन के अंदर एंट्री लेना आपके लिए रिस्क रिस्की हो सकता है अगर आपको नॉलेज नहीं है तो। जो चीज़ हम आपको शेयर करते हैं उसको एज इट इज़ अगर आप फॉलो करते हैं तो आपको अच्छा प्रॉफिट भी होगा। और हमारे पास बहुत सारे ऐसे कमेंट है जिनको बहुत सारे कॉइन्स के अंदर लॉस हुआ है या लॉस में फंस जाते हैं, वो उनका रिकवर भी हो रहा है धीरे धीरे। हमारे पास कुछ ऐसे मैसेजेस भी आए इंस्टाग्राम पर जो उन्होंने, जिनका लॉस रिकवर उन्होंने हमारे वीडियो के थ्रू लॉस रिकवर किया और फिर Premium Membership ज्वाइन की। तो या तो आप लॉस करने के बाद रिकवर करके फिर Premium Membership ज्वाइन करें, या पहले ही आपके पास कैपिटल है तो उससे ज्वाइन करके वहाँ से अच्छा बेनिफिट जनरेट करें। जो हमारे नए इन्वेस्टर ट्रेडर हैं जिनको नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, वो Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें। वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जाएगी, चैट एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रिजोल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं क्रिप्टो लॉसेस से, बचना चाहते हैं वो इंस्टा पर डीएम करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाकी यहाँ पर बायो सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.